नमस्कार दोस्तों, CHARCHAA में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं KUSH DUBEY और आज हमारे साथ CHARCHAA में CHARCHAA करने के लिए हैं भोजपुरी के उभरते हुए गायक VISHAL RAJA जी। तो आइए इनसे बात करते हैं। नमस्कार सर,
नमस्कार भैया।
सबसे पहले तो ये बताइए कि आप रहने वाले कहाँ के हैं?
भैया मैं वैशाली जिला हाजीपुर के बगल ही में एक गांव पड़ता है चकौसन बाजितपुर, तो वही मैं बाजितपुर के रहने वाला हूँ।
आपकी हेयर स्टाइल बहुत अच्छी है, किसको आप फॉलो करते हैं? आपका आइडल कौन है, किसको आप गुरु मानते हैं अपना?
अपना गुरु तो मैं खेसारी भैया को मानता हूँ।
खेसारी भैया को। इसलिए वैसे ही आपने भी, लेकिन खेसारी भैया के ऐसे बाल नहीं है, लेकिन आपके बाल अच्छे लग रहे हैं आपको।
ये बाल मैं बचपन से ही ऐसा रखने का मुझे शौक
हाल फिलहाल में आपका कोई अभी गाना आया है?
नहीं भैया,
अभी हाल फिलहाल गाना नहीं आया है, क्यों?
नहीं है, क्योंकि सभी मतलब जहाँ जाता हूँ वहाँ से हौसला टूटता ही है, बनता नहीं है।
हौसला टूटता है, क्यों?
बहुत मतलब जैसे कि कोई स्टूडियो में जाता हूँ तो वहाँ पे गाता हूँ, फिर लोग जो हमारे साथ के हैं वो लोग मुझे सपोर्ट नहीं करता, सिर्फ मुझे अपने घर के मेरी मम्मी पापा भाई बहन ही सपोर्ट करते।
तो आपका कहना है कि आप स्टूडियो में गाना गाने के लिए जाते हैं तो स्टूडियो वाले आपको सपोर्ट नहीं करते हैं।
नहीं
जैसे कि कौन से स्टूडियो वाले?
भैया, स्टूडियो में रंग स्टूडियो में गया था भैया, तो वहाँ से सपोर्ट नहीं मिला।
जी,
उसके बाद भी मैं और स्टूडियो में गया, वहाँ जहाँ से मुझे सपोर्ट मिला मैं वहाँ से गया।
सपोर्ट मतलब वहां पे आप गाना गाते हैं तो आपको अच्छे से नहीं गवाते हैं, आपका कहना यही है?
नहीं भैया, वो बात नहीं, वहाँ के मतलब गवाने वाले भी अच्छे हैं और स्टूडियो वाले भी अच्छे हैं।
जी, फिर
वहाँ के बैठे जो लोग हैं ना, जो हमारे WRITER हैं, उन लोगों को भड़का देना। जब आप किसी के थ्रू जा रहे हो, हम तो डायरेक्ट कंपनी मालिक से या स्टूडियो मालिक से तो नहीं जान पहचान है नहीं, मैं किसी WRITER की वजह से जाता हूँ और वहाँ WRITER की वजह से गया तो वहाँ से मतलब WRITER ही हौसला तोड़ देता है, मतलब पैसे ले
कौन से WRITER, आप नाम लेना चाहें, किसने आपका हौसला तोड़ा?
PK AARYAN जी ने।
PK AARYAN जी। क्या किया उन्होंने?
भैया उन्होंने मेरे से बोला कि पटना आओ, मैं पटना में तुम्हें गाना गवा दूंगा। फिर मैं यहाँ से जब गया पटना तो मैं 22,000 रुपये लिया।
22,000 रुपए किसने लिया आपसे?
जी भैया, वो मैं ब्याज पे मैं लिया कर्जा। उसके बाद मैं उनके पास गया तो 3,000 रुपये मेरे पोस्टर छपवाने के थ्रू मैंने पैसे लिए मेरे से। वो पैसा ना नहीं तो पैसा वापस आया, नहीं पोस्टर आया मेरा। उसके बाद 12,000 रुपये मैंने उनको दिया ऑडियो का सिर्फ। आज तक मुझे उस मतलब दो गाने मिले, बाकी 6 गाने नहीं मिले मुझे।
आपने 22,000 रुपए कर्जा उठाया और पटना गए, वहां से 3,000 रुपए आपने उनको दिया। क्या नाम है उन WRITER का?
PK AARYAN जी
PK AARYAN जी को 3,000 दिया पोस्टर बनाने के लिए, पोस्टर आपका नहीं बना।
नहीं बना।
उसके बाद आपने 12,000 रुपए दिया ऑडियो के लिए और उसमें से आपको सिर्फ 2 ऑडियो, कितना ऑडियो आया आपका?
2 ऑडियो है मेरे, 8 ऑडियो के लिए।
कितना ऑडियो के लिए बोला था उन्होंने?
8 ऑडियो 12,000 में आपका खाली 2 ऑडियो आया, बाकी नहीं आया।
2 ऑडियो आया, बाकी नहीं आया। और आठों गाना गवा लिए थे मेरे से।
तो वो ऑडियो क्यों नहीं आया? आपने उनसे बात नहीं की?
बात किया तो फोन ही नहीं उठा रहे हैं, फोन नहीं उठा रहे थे।
फोन ही नहीं उठाते हैं। उनका घर आपने देखा है?
नहीं भैया,
किस स्टूडियो पटना आपने गाया था?
रंग स्टूडियो में।
तो वो स्टूडियो वाले से आपने नहीं बोला कि भैया हमने गाना गाया है, कहाँ गया हमारा गाना?
उनका नंबर नहीं था भैया मेरे पास।
आपका कभी पटना जाना नहीं हुआ?
जाना हुआ लेकिन मैं जाना नहीं समझा वहाँ पर, इसलिए नहीं जाना समझा कि वहाँ जाने से भी मैं नितेश भैया से मिला था तो बोलते भैया बोलते कि जब बाबू तुम वहाँ पर आए चाहे तो फिर मुझे क्यों नहीं बताते सब बात, बता देना चाहिए था।
आपने पैसा किस माध्यम से दिया उनको? कैश दिया, चेक दिया या ट्रांसफर किया, कैसे दिया?
कैश दिया था भैया।
कैश पैसे दिए थे।
जी भैया।
मतलब आपके पास कोई प्रूफ भी नहीं, कोई स्लिप नहीं है,
कोई प्रूफ नहीं, कोई स्लिप नहीं,
आप ये प्रूफ नहीं कर पाएंगे फिर कि पैसा कैसे दिया।
नहीं, इसीलिए मैं नितेश भैया को बताने नहीं गया।
आज का जमाना ऐसा है बाबू, मेरा आपसे अनुरोध है, सबसे अनुरोध है, कभी किसी को पैसे दीजिए तो स्लिप ले लीजिए या कोई प्रूफ रखिए या बैंक में ट्रांसफर कर दीजिए या चेक दे दीजिए। मैं मानता हूं कि चेक सबके पास नहीं होते हैं, लेकिन कोशिश करिए कि चेक देंगे ज्यादा अच्छा रहेगा। व्हाइट पैसा होता है और आप बोल भी सकते हैं कि मैंने आपको पैसा दिया है। आप ये बताइए, जो दो गाने आपके बने वो कहाँ से रिलीज हुए, किस कंपनी से?
वो रिलीज हुआ था रिया से।
रिया फिल्म्स।
जी भैया।
तो क्या रिस्पॉन्स रहा उस कंपनी का? आपने सपोर्ट किया उस कंपनी ने आपको?
जी भैया, वो किए सपोर्ट में।
गाना अच्छा चला आपका,
अच्छा चला नहीं चला लेकिन सपोर्ट मुझे मिला उनसे।
सपोर्ट मिला आपको, अच्छा वहां एक्सपीरियंस हुआ
वहाँ अच्छा एक्सपीरियंस हुआ मेरा।
आपको। क्या आपकी फैमिली इस लाइन में सपोर्ट करती है?
हाँ भैया।
जैसा कि आपने बोला कि मैं क्या कर्जा लेके ब्याज पे गया, तो आप ब्याज में लेके पैसा कर्जा लेके कब तक गाने गाएंगे?
भैया अब इसीलिए तो अब गाना नहीं जा रहा मेरा मार्केट में, क्योंकि अब सोच लिया कि जब कर्जा लेके अगर मैं गाना गाता हूँ तो फिर भी मेरा भला नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, तो अपने मेहनत के पैसा जो कमाऊंगा वो होता है कि मैं गाना तो गा लेता हूँ लेकिन कमा के फिर कर्जे वाले को देता हूँ, एक के दो पैसे देता हूँ। वो एक के दो पैसे नहीं दे के मैं अपने कमा के इकट्ठा करके अपना नून रोटी खा के जो बचता है उससे गाएंगे, फिर बाद में
मतलब कि आप कर्जा लेके अब गाना नहीं गाएंगे।
नहीं गाएंगे भैया।
ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपके पास टैलेंट है, अगर आपका हुनर है तो आप कर्जा लेके क्यों गाएंगे? बहुत सारी ऐसी ऐसी कंपनियां, म्यूजिक कंपनियां जो टैलेंटेड लोगों की तलाश कर रही हैं, आप उनके संपर्क करिए, उनसे कॉल करिए, उनसे मिलिए, बोलिए कि मेरा टैलेंट है। बहुत सारी कंपनियां बोलती हैं कि आप ऑडियो करके दो, हम वीडियो करके देंगे। ऐसी ऐसी कंपनियां पढ़े तो इतना पैसा इन्वेस्टमेंट क्यों करेंगे?
भैया ऐसा कंपनी मुझे तो आज तक मिला ही नहीं।
बहुत सारी कंपनियां सपोर्ट मैं मिलवा दूंगा। मेरे पास ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं जो बोलती हैं कि टैलेंटेड आदमी आपके पास है तो हमें बताइए दुबे जी, हमने कितने लड़कों को रास्ता दिखाया, बताया कि वहां जाइए, वहां का अच्छा काम हो जाएगा।
ये तो बहुत अच्छी बात है।
तो ब्याज में लेके गाना आप मत गाइए। आपका इतने दिनों से, कितने दिन से आप गाना गा रहे हैं?
मैं करीब 3 साल से।
3 साल में, 3 साल से लेके आज तक आपका क्या एक्सपीरियंस रहा भोजपुरी लाइन में?
भैया मुझे तो यही रहा कि जो भी मतलब जो मुझे लगा कि गाना अगर गाना है, अगर गाना गाना ही आपका सपना है तो आप सीख के आइए। सबसे बड़ी बात होती है सीख के आओ। और कितना भी मतलब स्टूडियो में चाहे वो राइटर बोले या तो फिर रिकॉर्डिंग मालिक बोले या रिकॉर्डिस्ट बोले, मतलब कंपनी मालिक भी अगर बोले कि ट्रैक पे गा लो बाबू, तो बिल्कुल नहीं ट्रैक पे गाना चाहिए, क्योंकि नहीं गाना चाहिए।
ट्रैक पे गाना नहीं गाना चाहिए।
इसलिए नहीं गाना चाहिए कि हमारा, मैं अभी तक 30 गाना गाया हूँ, टोटली 30 गाना गाया हूँ, उसमें से 27-28 गाना मेरा कॉपीराइट है।
आपने 30 गाना गाया है, उसमें 27-28 गाना आपका कॉपीराइट है, सब अपने ट्रैक पे ही गाया है।
हाँ भैया, ट्रैक पे गाया, और जो मतलब न्यू ट्रैक है हमारा, वो ट्रैक अभी चल रहा है,
जो न्यू ट्रैक है वो आपका गाना दिख रहा है, बाकी सब कॉपीराइट गाना है।
बाकी सारा कॉपीराइट आता है।
ये तो मैं हमेशा अपने दर्शकों को कहता रहता हूं, जो अगर सिंगिंग लाइन में आना चाहते हैं कि आप कभी भी ट्रैक पे गाना मत गाएं, क्योंकि कॉपीराइट आएगा ही आएगा, आज नहीं तो कल आएगा। और कंपनी मालिक जो होगा वो भी मजबूर है बेचारा, वो भी गाना हटाएगा ही हटाएगा। तो ट्रैक में मत गाइए। देखिए अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं कि 30 गाने गाए, 30 गाने में 27 गानों में कॉपीराइट है, इनका मतलब कि पैसा वेस्ट हो गया।
भैया इस चीज से बहुत दुख होता है कि जब मैं मतलब पैसा में कर्जा लगा के दिन भर अंधा घींचते घींचते ना, और हथौड़ी से, अगर ऐसा कोई दिन नहीं जाता जिस दिन मैं फर्नीचर का काम करता हूँ भैया।
क्या करते हैं आप? अच्छा, फर्नीचर काम करते हैं आप, वो जो लकड़ी का होता है ना,
जी भैया, हाँ फर्नीचर का काम करता हूँ, अलमारी, बेड, किचन, यही सब बना।
ये सारे काम आप करते हैं।
जी भैया,
3 साल में आपने कितने पैसे अभी तक खर्चे किए हैं भोजपुरी लाइन में एल्बम बनाने के लिए?
3.5 लाख रुपया।
3.5 लाख रुपए।
जी भैया,
3.5 लाख रुपए में 30 गाने, वो भी ट्रैक पे।
ट्रैक पे और जाने आने मतलब बहुत से मतलब सारा जोड़ के मैं रख रखा मेरे पास,
मतलब जो राइटर पैसा लेते हैं वो भी, रिलीजिंग का भी देते होंगे आप।
रिलीजिंग का भी लगता।
राइटर को कितना देते थे आप?
ये गाना ट्रैक पे लिखते थे तो 2000 रुपये देता था।
ट्रैक पे 2000 रुपए एक गाने का, बैठ के गवाते थे।
जी भैया, जी भैया, बैठ के कुछ नहीं गवाते थे, बस गाओ। वहाँ पे हमारे तो मतलब रंग स्टूडियो में थे, तो हमारे गुड्डू भैया थे रिकॉर्डिस्ट, तो उन्होंने बहुत सपोर्ट किया मेरा। मैं उनको हमेशा मतलब सम्मान देता हूँ, हमारे बड़े भाई की तरह उन्होंने मुझे हमेशा सपोर्ट किया। और अभी हमारा मतलब भोजपुरी के बहुत अच्छे मतलब गायक हैं बजरंगी भाई यादव जी, उन्होंने भी मुझे सपोर्ट किया।
अच्छा अच्छा अच्छा।
उन्होंने भी मुझे मतलब साथ में बैठ के रियाज करवाना कि भाई ऐसे नहीं ऐसे गाओ। गुड्डू भैया वो भी मुझे बहुत सपोर्ट किए।
कोई आपका गाना जो आपको याद हो हमारे दर्शकों को सुनाना चाहें?
देवी माई के पूजनी कुआरे में, धोवनी मंदिर भिनु सारे में, तसेवा करत बीतल लरी कहीं आए सखी, मिलल बा गवैया हमर सैया ए सखी। ये गाना मैं क्रोम म्यूजिक से गाया था,
वैसे मैं आपको बता दूं, ये भी धुन तो ठीक है पुरानी है, तो ये ट्रैक में गाए थे, न्यू ट्रैक में गाए थे?
ट्रैक पे गाया था।
तो ये गाना आपका यूट्यूब पे है?
नहीं भैया, कॉपीराइट आ गया।
अच्छा, कॉपीराइट आ गया, क्योंकि आपने ट्रैक पे गाया होगा तो कॉपीराइट जिसका रहा होगा उसने कॉपीराइट कर दिया होगा। आप हमारे दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे, क्या कुछ share करना चाहते हैं, ऐसी कोई बात जो आपके दिल में हो, जो आपका एक्सपीरियंस भोजपुरी लाइन में हो, ऐसी कोई बात जो आपको CHARCHAA के माध्यम से सुनानी हो, बतानी हो?
भैया मैं गरीब परिवार से हूँ, मतलब जो कमाते हैं खाते हैं और उससे जो बचता है मैं वही पैसा लगा के मैं गाना गाने आता हूँ। रिकॉर्डिंग में गाने जब आता हूँ तो वहाँ पे एक ट्रैक का मेरे से पहले 1500 रुपये लिया गया। 1500 रुपये लिया गया तो सिंगर में से ही मतलब बोले कि आप 1500 रुपये ट्रैक पे देते हो, इससे अच्छा रहेगा कि आप 2500 रुपये लेते हैं, 3000 रुपये लगता है, आप न्यू ट्रैक बनवाएगा। मैं बोला ठीक है भैया मैं न्यू ट्रैक गाऊँ। जब न्यू ट्रैक गाने गया तो वहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टूडियो से बोला कि सर आप न्यू ट्रैक नहीं ट्रैक गा के देखो। बोला गा के देख लिया ट्रैक, मतलब कोई अच्छा उसमें वो नहीं हुआ। फिर मैं मतलब घर से थोड़ा बात सुनने को मिला कि बेटा अभी मतलब घर में बहुत सी ऐसी बात है, बहन का शादी करना है, कर्जा है अपने सर पे इतना, घर बना लो उसके बाद इस लाइन में करना, क्योंकि उसके बाद सब चीज़ अपना नहीं भी अगर हिट हुए तो अपने रहने के लिए घर तो रहेगा, नहीं तो आगे चल के बहुत मुश्किल हो जाएगी।
फैमिली की जिम्मेदारी, बहन की शादी, घर बनाना, सही बात है।
हाँ भैया। फिर जब मैं अभी तक में मेरे पास रहने के लिए खुद का घर नहीं है, मैं दिल्ली में भी किराए पे रहता था। अब तो एक भगवान का दुआ और आप लोगों की दुआ से मेरे पास एक झुग्गी है, उस झुग्गी में गुजारा करता
तो आपकी सारी फैमिली, आपका पूरा परिवार दिल्ली में रहता है?
हूँ। दिल्ली में रहते हैं भैया। घर पे हमारे पास उतना है नहीं, मतलब जगह जमीन जो है तो उसमें केस का लफड़ा चल रहा है, तो पापा हमारे उसी में परेशान रहते हैं। पापा और हमारे घर के पूरे फैमिली उस परेशान रहते हैं, मतलब जगह जमीन के केस की वजह से।
कुल मिला के आपकी जो लाइफ है बहुत संघर्षपूर्ण है और आप मेहनत करके दो रोटी कमा रहे हैं और उसी में गाने गा रहे हैं, कर्जा भी लेना पड़ जाता है आपको।
और उसी में
और 3 साल में आपका भोजपुरी लाइन में एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा।
बिल्कुल नहीं भैया।
जो नए, हाँ बताइए प्लीज।
अभी मेरा एक संजीवनी से गाना आया है, वो भी ट्रैक पे ही है, लेकिन मैं उन भैया से बोला था, गुड्डू भैया के स्टूडियो से, SSS studio है लक्ष्मी नगर में, गुड्डू लाल जी का, वो बहुत अच्छे सिंगर भी हैं और गाने भी गाते हैं, तो उन्हीं के स्टूडियो से गया तो वहाँ से मैं गाया हूँ एक गाना, वो भी गाना PK AARYAN जी का लिखा हुआ।
अच्छा अच्छा।
तो वो गाना मतलब रंग स्टूडियो में गाया था, लेकिन वो मुझे अभी तक मिला नहीं, तो मैं ये गाना को दोबारा मैं उनके यहाँ से गाया, तो वो गाना भी मेरा संजीवनी से रिलीज हुआ है।
दो लाइन याद हो तो सुना दीजिए।
ढोढ़ी बागहिर भइल जो बनाया नार जाके जीजा घरे, होरलस जवानी कर डार जाके जीजा घरे।
ये गाना किसने लिखा है?
PK AARYAN जी ने लिखा था।
आपको इस गाने का मतलब पता है?
ये अश्लील तो है
अश्लील है ये गाना, अश्लील है।
जी। जी भैया,
ये गाना आप अपनी फैमिली में बजा सकते हैं?
बिल्कुल नहीं भैया,
ये गाना आपकी बहन या आपकी माता या आपके पड़ोसी कोई सुन सकते हैं?
ये गाना सुनने के बाद तो गाली ही मिलता है,
तो आप ऐसा गाना क्यों गाते हो?
इसलिए गाते हैं ना कि लोग बोलते हैं कि मैं भोजपुरी सिंगर मतलब गलत कर रहे हैं, भोजपुरी गलत कर रहे हैं। आप ये बात बहुत अच्छा बताएं, मुझे याद नहीं था, लेकिन आप बोले तो मुझे अब याद आ गया। जब हम मार्केट में, और मैं मार्केट का छोड़ो, जब मैं काम करने जाता हूँ तो हमारे साथ के जो लोग हैं वो बोलते हैं कि इसे भोजपुरी में सारा सिंगर गलत है। तो मैं उनसे भी बोलता हूँ कि भोजपुरी में सिंगर गलत नहीं है। मैं गाना गाया हमहू जाए देवघर सैया मन अगर आइल बा, वो गाना का 27,000 व्यूअर्स है, ठीक है। फिर मैं कांधा पर कावर शोभे कावर में गगरी, वो गाया, उसका 3,000 व्यूअर्स है, जो कि 3 साल हो गया उस गाने का। फिर जब मैं इसको गाया, एक दिन में 750 व्यूअर्स है, एक दिन में भैया।
एक दिन में।
उसके बाद पता नहीं अब कितना है, मेरे पास फोन नहीं, तो मतलब नहीं आया। तो भोजपुरी
मतलब आपके हिसाब से जो आप अच्छे गाने गाते हो तो उसके व्यू नहीं आते हैं, पब्लिक देखती नहीं है, और ऐसे गाने गाते अच्छा व्यू आता है।
व्यूअर्स नहीं आती है, पब्लिक अच्छा व्यूअर्स आता है भैया। ये दुनिया में जो चल रहा है ना, भोजपुरी इंडस्ट्री में जो चल रहा है, वैसे ही अश्लीलता हिंदी में भी है
इसका कौन जिम्मेदार है जो भोजपुरी अश्लीलता चल रहा है? कौन जिम्मेदार है?
भैया, पब्लिक जिम्मेदार है जी, बिल्कुल भैया,
पब्लिक जिम्मेदार है। अश्लीलता की जनता जिम्मेदार है।
बिल्कुल भैया। पूछो क्यों?
क्यों?
क्योंकि जब हम देवी गीत गाते हैं, अवधेश प्रेमी जब देवी गीत गाते हैं तो उनका बहुत होके तो मतलब 1 मिलियन जाता है, और वहीं पर वो गाते हैं छेनी, फिर लटके, मतलब बहुत सारे गाना गाते हैं तो मिलियन पे जाता है, इंडिकेटर मिलियन पे चल रहा है, 100 मिलियन की कितना चला गया पता नहीं, तो मतलब जाता है।
तो आपके हिसाब से आप कहना चाहते हैं कि अश्लीलता को बढ़ावा जनता दे रही है जो कि गानों को सुनती है, ना कि सिंगर, राइटर या म्यूजिक डायरेक्टर।
नहीं, हम तो हमेशा ये करेंगे, अगर आपको भैया मैं नून रोटी दे रहा हूँ, आपका पेट नहीं भर रहा है, अब मैं आपके पास नून रोटी दे दिया, मतलब 2 रोटी और नमक डाल दिया आपके हाथ थाली में, मैं बोला कि मेरे घर में यही है, आप खाइए, उसमें से एक और खाए आप चले गए, तो आप मुझे दुआ नहीं दिए, बदुआ ही दिए, बदुआ ही दिए ना। और वही में मैं आपको खीर पूरी दे रहा हूँ, हाँ, और खीर पूरी खा लिए भर पेट, तो मैं अपने मेहमान को खीर पूरी खिलाऊंगा, नमक रोटी खिलाऊंगा? आप बताइए भैया।
तो मतलब आप अश्लील गाना गाएंगे।
मैं गाने का तो कभी भैया अश्लील गाना गाने का कोशिश नहीं किया हूँ आज तक, डबल मीनिंग गाना से मैं हमेशा बचा हूँ।
अभी आपने जो गाया डबल मीनिंग ही थी। डबल मीनिंग क्या आई थी, एकदम खुल्लम खुल्ला था।
ये तो खुल्लम खुल्ला था, क्योंकि मैं गाना 3.5 साल से रख रखा था अपने पास, 3.5 साल नहीं 2000,
मान लीजिए कोई इंसान आपके खिलाफ केस कर देता है कि आपने ऐसा अश्लील गाना गाया, मार्केट में अश्लीलता फैला रहे हैं, तब आप क्या करेंगे?
तब क्या करेंगे, जो बात है हमारा वही बात मैं वहां भी रखूंगा, क्योंकि जब मैं धार्मिक गाना गाता हूँ, सामाजिक चेतना गाते हैं, आज खेसारी भैया पे भी उंगली उठाता है लोग, कहता है अश्लील का भंडार है, उन्होंने गाना गाया है, मतलब बहुत सारे गाने सामाजिक चेतना उन्होंने गाया, उसका अभी तक मुझे लगता है कि इससे कोई भी गाना मिलियन नहीं पहुंचा उनका। लेकिन जब वो जेसीबी से कोड़ दी जवानी राजा गाए तो अभी भी देख लो कि इसे मार्केट में हर एक किसी के फोन में मिलेगा वो गाना। अब देश प्रेमी लोग बोलते हैं अब देश प्रेमी गलत है, लेकिन अब देश प्रेमी गाना हर एक इंसान के मोबाइल में होता है।
मैं इस बात से आपके इत्तेफाक रखता हूं कि मैं भी देखता हूं, यूट्यूब में सर्च करो तो अश्लील गानों के व्यू मिलियन में क्रॉस हो जाते हैं, अच्छा व्यू आता है, कंपनी भी कमाती है, सिंगर भी खुश होता है, और अच्छे गाने के व्यू नहीं आते। मैं खुद बहुत चिंतित हूं इस चीज को लेके, लेकिन आपके हिसाब से क्या किया जाए कि ये सब चीज बंद हो जाए?
भैया मैं तो कहूँगा कि जब तक पब्लिक चाहेगी ना, जब पब्लिक हमारे लिए क्या है, पब्लिक हमारे लिए भगवान है। अगर वो हमें सपोर्ट करेंगे, वो अगर चाहेंगे कि इसे मुझे इस सिंगर का मुझे गाना अच्छा लगता है, तो उसको मतलब देवी गीत, धार्मिक सामाजिक चेतना, सावन का मतलब भोलेनाथ का भी गाना गाते हैं, वो गाना का भी मतलब जितना प्यार इंडिकेटर को देते हैं उतना ही बाबा का गाने को दे, माता का गाना को दे। तो सिंगर का क्या होता है कि वो भूल जाएगा गाना गाना। कोई नहीं चाहता है कि इसे मैं अश्लील गाना गाऊं कि लोग मुझे दो गाली दे, ऐसा कोई नहीं चाहता है। लेकिन फिर भी क्या करता है, जब देखता है कि मैं अब मान लो कि मैं गाना 3.5 लाख से लिखवा के रख रखा था, 3.5 लाख रुपए भी लगा चुका मैं, आज तक मेरा कुछ हुआ ही नहीं। मतलब कोई दुनिया में मुझे कोई बस 150 हजार लोग जानते हैं कि हाँ विशाल गाना गाता है।
वो भी आपके जो रिलेशन में है, चाचा मामा ताऊ, उनके बच्चे, उनके लोग सब।
रिलेशन उनके लोगों यहाँ तो मैं नानी के यहाँ रहता हूँ, मैं मतलब नानी के यहाँ से मेरा पढ़ाई लिखाई हुआ, तीसरी चौथी तक मैं जो पढ़ाई तो वैसे छठी तक की, लेकिन जो मुझे पढ़ाई किया तो मन से जो जहाँ पे होता था मेरा नानी के घर में, अपने घर में मुझे अपना पढ़ाई नहीं हुआ क्योंकि उतना मेरा गरीबी था।
आप कुल मिला के आपने काफी 3.5 साल में स्ट्रगल किया और आपका ये एक्सपीरियंस है कि अश्लीलता को बढ़ावा जनता दे रही है। अगर जनता सुनना बंद कर देगी तो अश्लीलता गाना सिंगर बंद कर देगा, आपके हिसाब से बात है।
बिल्कुल बिल्कुल भैया,
आप जाते जाते हमारे दर्शकों से अपने लिए क्या कहना चाहेंगे?
अपने लिए क्या कहना चाहेंगे, बस जनता लोग से हाथ जोड़ के विनती है, निवेदन है कि अश्लील गाना आप लोग मत सुनिए और हम लोग गाना बंद कर देंगे। और वैसे भी मेरा ये फर्स्ट गाना गया अश्लील गाना, और मैं उम्मीद मतलब अपने तरफ से पूरी चाह है कि मैं अश्लील गाना नहीं गाऊं। अश्लील गाना कोई शौक से नहीं गाता है, लेकिन क्या करेगा जब 3.5 लाख रुपए, मतलब वो बहुत सिंगर ऐसे हैं जो जमीन बेच के आते हैं, वो भी गाते हैं गाना, वो गाना गाते हैं लेकिन उनका गाना कुछ नहीं होता। तो अश्लील क्या है,
हिट होने के लिए मजबूरी, फिर आपके हिसाब से कह रहे हैं कि उनको अश्लील गाना पड़ता है।
अश्लील गाना पड़ता है और उससे पब्लिक के बीच में जाके उसका पहचान बन जाता है।
चल,
उसके बाद देवी गीत भी गाए तो आराम से।
आप जाते जाते हमारे दर्शकों को दो लाइन अपना कोई गाना सुनाना चाहेंगे?
अभी
कोई भी गाना जो आपको याद हो।
सुन लिए भोले दानी अब तारजिया मोर, ठुकरा के सारा सुखवा ऐनी शरण में तोर, दर्शन दे दी दिगंबर बानी नहीं कठोर, बानी नहीं कठोर। मेरा मतलब भोले बाबा गाना गाया था 2017 में, 2018 में।
ये बाबा भोले वो गाना आपने गाया था। चलिए सर, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और आशा करते हैं कि आपको असली गाना ना गाना पड़े, पब्लिक आपके अच्छे गानों को प्यार दे और दुलार दे। आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, धन्यवाद सर, शुक्रिया।
धन्यवाद।